हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel Seema kitchen and vlogging में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ Murar ki sabji और इसे कमल ककड़ी भी बोलते हैं और हर जगह में इसको अलग अलग नाम से बोलते हैं। मेरे यहाँ, मेरे मायके में इसे मुरार बोलते हैं और ससुराल में भसीड़ा बोलते हैं और इसको कमल ककड़ी भी बोलते हैं। तो यह मैंने कमल ककड़ी ले ली है थोड़ी सी और ये इस तरह से होती है कमल ककड़ी। ये पानी में होती है जिसमें कमल के फूल होते हैं, उसी की जड़ को बोलते हैं मुरार कमल ककड़ी। तो यह मम्मी मेरी छील रही हैं इसको, छील के बनाया जाता है। इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, मुझे इसकी सब्ज़ी बहुत पसंद है। मुरार की सूखी सब्ज़ी बनती है, कई लोग ग्रेवी वाली भी बनाते हैं, पर मुझे सूखी ही पसंद है। जब भी मैं अपने घर गर्मियों में आती हूँ तो यह ज़रूर मंगाती हूँ और सब्ज़ी इसकी बनवा के मैं खाती हूँ। मुझे यह सब्ज़ी बहुत पसंद है, मैं सूखी ही खा लेती हूँ, रोटी के बिना भी बहुत अच्छी लगती है मुझे। तो इस तरह से इसको लेना है, पहले धो लेना है, अगर गंदी है अंदर से मिट्टी लगी है, क्योंकि ये कमल ककड़ी इसकी जड़ है कमल की, तो उसमें मिट्टी लगी रहती है, पर ये मेरी साफ़ थी तो थोड़ा ही धोया है, ज़्यादा धोने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो काट के पहले बिना कटे में धो लिया था, फिर काट के भी धो दिया है और कुकर में डाल दिया है, थोड़ा पानी डाला, नमक डाला और फिर इसको उबाल लिया है। उबाल के अब देखेंगे यह अच्छे से उबल गई है कि नहीं, दो तीन सीटी इसमें ले ली हैं। तो देखिए यह उबल गई है, कटने लगी है। कोई कोई देर से भी उबलती है, ये जल्दी उबल गई है दो सीटी में। तो यह उबल गई है तो इसको निकाल दिया है। अब इसको छन्नी में निकाल के रख दिया है, तो पानी निकल जाएगा तब तक हम सब्जी बना लेते हैं। कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल में गर्म हो गया है तो जीरा और हरी मिर्च डाल दी है और थोड़ा सा अदरक डाल दिया है। सभी को अच्छे से भून देंगे। फिर हम इसमें ये टमाटर डाल देंगे। टमाटर को मैंने महीन काट लिया है, चॉपर से कर लिया है, और अगर आपको पेस्ट बनाना है तो पेस्ट भी बना सकते हैं, पर मैंने इसको चॉपर से बारीक काट लिया है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है टमाटर डालने के बाद और अच्छे से इसको भून दिया है। फिर इसमें थोड़े से मसाले डाल देंगे, हल्दी और धनिया और मिर्च नहीं डाली है मैंने, आप मिर्च भी डाल सकते हैं, और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और सभी को डाल के अच्छे से भून देंगे थोड़ा तेल छोड़ने तक। और फिर इसके बाद हम जो मुरार उबाल के रखी थी, ये पानी भी इनका निकल गया है, छन्नी में रख दी थी, तो अब ये मुरार इसी में डाल देंगे मसाले में और अच्छे से इनको मसाले में मिला देंगे।
और आप इसमें प्याज लहसुन भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली है।
और आप लोग मुरार किस तरह से बनाते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइए। और मुझे इसी तरह की मुरार पसंद है, सिंपल वाली, तो मैं इसी तरह से बनाती हूँ।
और आपको मेरी Murar ki sabji की recipe पसंद आए तो अपने फ्रेंड और रिलेटिव्स में शेयर करिए और आप भी ज़रूर बनाइए।
और थोड़ा नमक कम था तो थोड़ा सा नमक और डाल दिया है। और देखिए यह है मुरार डाल के और अच्छे से इसको भून देंगे, थोड़ा देर के लिए ढक भी देंगे। अगर थोड़ा बहुत कड़ी होंगी तो वो पक जाएंगी। फिर इसको खोल के देखेंगे, यह अच्छे से पक गई हैं और थोड़ा अच्छी भुन गई हैं। थोड़ा भूनना है इसको, तभी यह अच्छी लगेंगी खाने में, पंछीली नहीं लगेंगी।
और यह Murar ki sabji बन गई है, रेडी हो गई है। और आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरी चैनल को like, share and subscribe करिए। Thank you for watching.